नमस्कार, मैं अदिति और आप देख रहे हैं न्यूज नाउ. लेकर चलते।
सारण के महाराजगंज में कोरोना वायरस महामारी से निजात दिलाने के लिए तीन आपदा शिविर का निर्माण किया गया। वही आपदा शिविर में मेडिकल टीम, भोजन रहने आदि की व्यवस्था अनुमंडल प्रशासन द्वारा किया गया है। वहीं जब आपदा शिविर खुद आपदा में पड़ा हिया। जब जानकारी मिली तब न्यूज टीम पहुँची तो इस आपदा शिविर की पोल खुल गई। आइए जानें इस आपदा शिविर के बारे में। सारण के महाराजगंज में कोरोना वायरस महामारी से निजात दिलाने के लिए तीन आपदा शिविर का निर्माण किया गया। वही आपदा शिविर में मेडिकल टीम, भोजन रहने आदि की व्यवस्था अनुमंडल प्रशासन द्वारा किया गया है। वहीं जब आपदा शिविर खुद आपदा में पड़ा हिया। जब जानकारी मिली तब न्यूज टीम पहुँची तो इस आपदा शिविर की पोल खुल गई। आइए जानें इस आपदा शिविर के बारे में। सारण के महाराजगंज में कोरोना वायरस महामारी से निजात दिलाने के लिए तीन आपदा शिविर का निर्माण किया गया। वही आपदा शिविर में मेडिकल टीम, भोजन रहने आदि की व्यवस्था अनुमंडल प्रशासन द्वारा किया गया है। वहीं जब आपदा शिविर खुद आपदा में पड़ा हिया। जब जानकारी मिली तब न्यूज टीम पहुँची तो इस आपदा शिविर की पोल खुल गई। आइए जानें इस आपदा शिविर के बारे में। सारण के महाराजगंज में कोरोना वायरस महामारी से निजात दिलाने के लिए तीन आपदा शिविर का निर्माण किया गया। वही आपदा शिविर में मेडिकल टीम, भोजन रहने आदि की व्यवस्था अनुमंडल प्रशासन द्वारा किया गया है। वहीं जब आपदा शिविर खुद आपदा में पड़ा हिया। जब जानकारी मिली तब न्यूज टीम पहुँची तो इस आपदा शिविर की पोल खुल गई। आइए जानें इस आपदा शिविर के बारे में। सारण के महाराजगंज में कोरोना वायरस महामारी से निजात दिलाने के लिए तीन आपदा शिविर का निर्माण किया गया। वही आपदा शिविर में मेडिकल टीम, भोजन रहने आदि की व्यवस्था अनुमंडल प्रशासन द्वारा किया गया है। वहीं जब।
कोरोना के महामारी के के लिए जो बना हुआ है आपदा राहत शिविर केंद्र में गोरख सिंह कॉलेज में जो बनाया गया है, हम वहीं पर आए हैं और इस आपदा राहत शिविर का हम जायजा लेने आए हैं अपनी न्यूज़ टीम के तरफ से। यह देख सकते हैं कि ये आपदा राहत शिविर केंद्र बनाया गया है महाराजगंज अनुमंडल प्रशासन द्वारा, जहां पर एक रजिस्ट्रेशन काउंटर बनाया गया है। जो भी बाहर से लोग कोरोना दिल्ली से चाहे और स्टेट से लोग आएंगे, उनको उनको राहत के लिए रहने, खाने, पीने और मेडिकल की सुविधा के लिए बनाया गया है। देखिए, ये यहाँ पर राहत शिविर में रजिस्ट्रेशन करने वाले भी कोई व्यक्ति नहीं है, ना कोई मेडिकल टीम है, ना ही कुछ यहाँ व्यवस्था है। ये क्या कहा जाएगा, यह प्रशासन की घोर लापरवाही।